Bhojpuri में कई फिल्में बनती हैं और कई फिल्में बनती रहेंगी, लेकिन भोजपुरी में कुछ ऐसी फिल्में होती हैं जो दर्शकों के जहन में अपनी अमिट छाप छोड़ जाती हैं और इसी में से एक फिल्म है निरहुआ रिक्शावाला। तो चलिए आज हम निरहुआ रिक्शावाला के एक ऐसे कैरेक्टर की बात करेंगे जो अब अपनी रियल लाइफ में बहुत बड़े हो गए हैं और निरहुआ रिक्शावाला में उन्होंने निरहुआ के भतीजे का किरदार निभाया था। फिल्म में उनका नाम गोलू था और अब ये बहुत ही बड़े हो गए हैं, भोजपुरी फिल्मों में भी काम करने लगे हैं। नाम है इनका ऋषभ कश्यप और आपको बता दें कि ऋषभ भोजपुरी सिनेमा में कार्यरत हैं और कई फिल्मों में उन्होंने एज अ एक्टर काम भी किया है। नेहा श्री, ऋचा दीक्षित जैसी अभिनेत्रियों के साथ इन्होंने अपने सिल्वर स्क्रीन को शेयर किया है। तो आपको बता दें कि इस फिल्म में निरहुआ रिक्शावाला में गोलू के किरदार को बहुत पसंद किया गया। ये बात और है कि गोलू के किरदार को निरहुआ रिक्शा 2 में जगह नहीं दी गई, लेकिन निरहुआ रिक्शावाला में इनके सशक्त अभिनय को लोग आज भी याद करते हैं। गोलू ने इस फिल्म में अपने चाचा के लिए एक गाना भी गाया था और निरहुआ और गोलू के इस सॉन्ग को लोगों ने पसंद भी बहुत किया था। ऐसे आपको बता दें कि फिल्में ख़त्म हो जाती है और एक्टर और एक्ट्रेसेस के संबंध फिल्मों तक ही रहते हैं, यानी कि जब तक फिल्म चलती रहती है वो एक दूसरे को जानते हैं, फिल्म ख़त्म हुई तो उनके रास्ते अलग-अलग हो जाते हैं। लेकिन निरहुआ रिक्शावाला में गोलू और निरहुआ का रिलेशन ऐसा जमा कि आज भी ये दोनों एक दूसरे को बहुत प्रेज करते हैं, एक दूसरे को बर्थडे विशेष करते हैं और साथ ही साथ आज भी ये दोनों एक दूसरे को चाचा और भतीजा वाला रिलेशन ही रियल लाइफ में फॉलो करते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।